हेलो गाइस, नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। तो कैसे हो मेरे भाई लोग? तो भाइयों, आज का टॉपिक बहुत ही डिफरेंट है, लेकिन आपके ही पुराने गेस्ट के साथ है और मेरे प्यारे भाई के साथ है। आप जानते हो हमारे प्रिय, सुप्रिय, महाप्रिय Rachit Rojha जी को। कैसे हो रचित जी?
हेलो भैया, नमस्ते भैया, कैसे हो? मैं अच्छा हूँ।
नमस्ते। आज का टॉपिक है हमारे प्रिय राम जी।
हम्म।
हम राम जी के ऊपर आज बातें करना चाहते हैं।
बिल्कुल करनी चाहिए।
तुम कितने स्पिरिचुअल हो?
मैं मतलब देखो, मैं ऐसे खुद के लिए तो क्या बताऊँ, पर अपनी एज ग्रुप में जब मैं लोगों से मिलता हूँ ना, तो वहाँ से कंपेयर करता हूँ तो अपनी एज ग्रुप के हिसाब से तो बहुत ज़्यादा हूँ।
हम्म।
और जैसे जैसे मेरे को लगता है कि उम्र बढ़ेगी तो और ज़्यादा झुकाव होएगा इन चीज़ों में।
अच्छा। हम्म तो बाईस तारीख को क्या आ रहा है?
बाईस तारीख को राम मंदिर की स्थापना है, प्राण प्रतिष्ठा है, तो उससे बड़ा दिन तो क्या ही होगा।
हाँ हाँ। सही बात है। लेकिन एक सवाल मेरे जहन में आ रहा है।
हम्म।
मैं पता है एक चीज़ और कहना चाहता हूँ, मैं ना कुछ एक ट्राई करना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि मैं आगे धीरे धीरे अपने जितने पॉडकास्ट करूँ, उनमें जितने अपने सवाल करूँ, वो बिल्कुल हिंदी में करूँ, प्योर हिंदी।
हाँ जी, जैसे अभी आप उर्दू और फारसी के लफ्ज़ यूज़ कर देते हो।
हाँ, मिक्स लफ्ज लफ्ज भी एक शायद उर्दू या फारसी।
हाँ, वो लफ्ज़ मैंने इसलिए बोला उसको ट्रिगर करने के लिए कि
हाँ। तो क्या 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 लगता है, सही है ये चीज़ कि मैं आगे फ्यूचर में ये जनता से पूछना चाहता हूँ
भाई आप हिंदी में बात करोगे तो अच्छा रहेगा।
प्योर हिंदी में?
हम ही नहीं बोल पाते हिंदी, मतलब
क्योंकि मैंने ना एक कन्या है, हिंदी ट्राई कर रहा हूँ मैं, एक कन्या है जो इंस्टाग्राम पे वीडियोस बनाती है, वो हिंदी में व्लॉग बनाती है अपने प्योर हिंदी में, बड़ी प्यारी लगती है बोलती।
हम्म। हम्म। हम्म, बहुत अच्छा लगता है।
मैंने मैंने सोचा मैं भी हिंदी ट्राई करूँ, अपने हिंदुत्व और बेसिकली अपनी हिंदी लैंग्वेज को प्रमोट करें। जब अंग्रेज इंग्लिश बोल सकते हैं, फ्रेंच फ्रेंच बोलते हैं।
मतलब जैसे नॉर्थ इंडियंस बोलते हैं कि हम हिंदी बोलते हैं, हम हिंदी स्पीकिंग है, और नॉर्थ ईस्ट में जाके ऐसी डिस्क्रिमिनेशन होता है लोगों के साथ, तो हम ही नहीं बोलते शुद्ध हिंदी, तो, तो उनको कैसे डिस्क्रिमिनेट कर सकते हैं कि तुम हिंदी नहीं बोल पाते।
हम्म। हम्म। हम्म, सही बात है। हम भी, मुझे लगता है कि हमें सीख बाईस तारीख को राम मंदिर की उद्घाटन है बेसिकली, तो इसके ऊपर आपने सुना होगा आजकल बड़ी कंट्रोवर्सीज भी चल रही है, आजकल क्या बड़े दिनों से चल रही है।
हम ही नहीं बोलते शुद्ध हिंदी तो। कंट्रोवर्सी तो कई सौ साल से चल रही है, लेकिन क्या फ़र्क पड़ता है।
हाँ, लेकिन एक मेन कंट्रोवर्सी <clears throat> Main controversy ये है, हमारे बहुत सारे जो बड़े बड़े वो है, क्या कहते हैं, पुजारी हैं तो वगैरह, उन्होंने मना कर दिया, वो इस मंदिर के उद्घाटन में नहीं आएंगे।
हाँ, और रीज़न क्या था?
उनका रीज़न ये है कि वो कह रहे हैं कि अभी तक मंदिर पूरा ही नहीं हुआ, इसको क्या कहते हैं, आप सिर्फ अपने पॉलिटिकल एजेंडा के तौर पे इसको यूज़ कर रहे हो।
नहीं, आपको पता है जब पुराने टाइम में मंदिर बनते थे, अभी तो फिर भी मतलब स्पीड से काम होने लग गया कि दो साल, चार साल, पाँच साल में मंदिर बन के तैयार हो जाता है। पर जैसे पुराने पुराने हम मंदिर विजिट करते हैं, कई सौ साल पुराने मंदिर जिनको एंशिएंट टेम्पल बोला जाता है, तो उनको बनने में अस्सी अस्सी सौ सौ साल लगते थे।
हाँ। हम्म।
तो क्योंकि एक एक चीज़ हाथ से हैंडक्राफ्टेड होती थी।
हम्म।
आज मशीनें हैं तो जल्दी बन जाती हैं चीज़ें, तो उस टाइम वेट थोड़ी करते थे लोग कि आज स्टार्ट हुआ, सौ साल बाद बनेगा, तीन जनरेशन भी चेंज हो जाएगी जब जाके प्राण प्रतिष्ठा होगी।
हम्म। हम्म।
गर्भगृह बन गया तो आप मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा कर सकते हो।
लेकिन जो हमारे इतने
मंदिर का कंस्ट्रक्शन तो चलता रहेगा, वो तो सदैव चलता है।
जो हमारे देश के सबसे बड़े ब्राह्मण हैं उन्होंने मना कर दिया कि ऐसा तो होना ही नहीं चाहिए ऐसा हो ही नहीं सकता तो उसको ये तो आप पॉलिटिकल एजेंडा है तो उसको लेके क्या कहोगे?
नहीं, ऐसे ऐस, ऐसा तो नहीं नहीं नहीं, सब मतलब क्या वो है इसके पीछे कि सबसे बड़े पंडित है, पुजारी है।
यार सोशल मीडिया बेसिकली मीडिया पे जो लोग बोलते भी है जिनको बहुत बड़े महंत जिनकी लोग इज्जत भी करते हैं अच्छे ज़्यादा।
सोशल मीडिया मान तो बहुत सारे हैं, बहुत सारे, बहुत बड़े बड़े महंत हैं।
हाँ।
अब उसमें से कोई इक्का दुक्का ऐसे बोले तो हो सकता है ना वो पॉलिटिकल एजेंडा बना रहा हो किसी और दूसरे पार्टी के लिए।
अच्छा। और आपने देखा है कि ए, हमारे क्या कहते हैं?
सौ में से अगर कोई दो बोल रहे हैं तो क्या सही है? नाइन्टी एट परसेंट
हम्म। आपने देखा कि हमारे एक Ram Mandir के जो पुजारी है वो सिर्फ बाईस साल के हैं।
हम्म
जो जो प्रमुख मुख्य पुजारी बनेंगे वो सिर्फ बाईस साल के लड़के हैं।
हम्म। इसकी मेरे को अभी नॉलेज नहीं है बट अगर ऐसा है भी तो इसमें कोई गलत थोड़ी है।
अच्छा।
उन्होंने विद्या सीखी है सारी, अगर ऐसा है तो टाइम पे।
हम्म। यार आजकल ये जो ट्रेंड चल रहा है जो तुम गाड़ियों पे जय श्री राम तुमने अपनी गाड़ी पे राम राम अभी तुमने रील डाली है जय श्री राम या लिखा हुआ तुम्हारी गाड़ी पे जय श्री राम ही लिखा है ना वो रील में?
राम राम लिखा है।
राम राम लिखा है।
हम्म।
तो ये क्या है? मतलब ये कैसी आस्था है जो गाड़ियों पे हम ऐसे राम राम लिखवा के दिखाना चाह रहे हैं या ये सिर्फ ये कंटेंट है? क्या है ये?
नहीं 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 कंटेंट वगैरह कुछ नहीं है, ये बस हमारा एक भाव है अपने राम जी के प्रति अपना प्रेम व्यक्त करने का।
हम्म।
अब छोटा सा मंदिर तो गाड़ी के अंदर आप भी लगाते होगे, सब लगाते हैं, और गाड़ी के पीछे छोटा सा सब लिखवाते हैं, तो बस हमने थोड़ा सा अच्छे से शो करके लिखवाया।
हम्म हम्म। हम्म। कंटेंट क्रिएशन से पहले ये सब चीज़ें क्यों नहीं लिखवाई? जब तक तुम कंटेंट क्रिएटर नहीं थे रील्स पे गाड़ी में कंटेंट नहीं गाड़ी तो तब भी थी वैगनार थी उस पर क्यों नहीं लिखवाया कभी?
जब तक गाड़ी नहीं थी ना, पैसा नहीं था ना।
क्यों वैगनार पे जय श्री राम लिखा हुआ अच्छा नहीं लगता?
नहीं।
वहीं पे क्या कहते हैं तुम्हारी जेड फोर पे राम राम लिखा हुआ अच्छा लगेगा?
नहीं नहीं, ऐसा तो कुछ नहीं नहीं नहीं, वो वो बात नहीं है।
फिर?
वैगनार जिस टाइम थी तो उस टाइम मंदिर वगैरह अच्छे से मैंने लगा रखा था उसमें सब कुछ।
हम्म हम्म।
और आप देखोगे B M W Z four के अंदर मैंने मंदिर नहीं लगाया, बट मैंने आगे लिखवाया।
अच्छा।
और वो इसलिए लिखवाया कि एक लोगों में ये मैसेज जाए कि Z four B M W sports car लेने वाले बंदे यो बुरो वाले नहीं होते, उन्हें राम राम बोलने भी आती है, तो इसलिए।
हम्म। हम्म। और एक चीज़ और तो तुमने सिर्फ अपनी दो ही गाड़ियों पे लिखवाया जिनको तुम अपने व्लॉग्स में या वीडियोस में दिखाते हो बाकी गाड़ियों पे क्यों लिखवाया?
क्योंकि मेरे पास दो ही गाड़ी है,
और भी गाड़ी भी है तुम्हारे घर में?
वो मैं यूज़ नहीं करता ना।
अच्छा जो सिर्फ तुम अपने
जो मैं यूज़ करता हूँ पर्सनली, जो जिस पे, पे पूरा अधिकार है मेरा, उस पे ही तो मैं कर सकता हूँ।
तुम्हें क्या लगता है ये सही है?
सही है, इसमें कोई गलत क्या है? गाड़ी पे और ऊट पटांग चीज़ें लिखवाने से तो अच्छा ही है ना। कोई राह चलता भी पड़े तो नाम तो ले लेगा राम का।
हम्म। चलो बहुत बढ़िया, ये भी अच्छी चीज़ बताई। और ये आजकल जो इतना ज़्यादा ट्रेंड चल रहा है अभी, जैसे अयोध्या राम मंदिर हो रहा है, सब राम जी के ऊपर गाने बना रहे हैं। अब इस ट्रेंड को लेके क्या बोलना चाहोगे कि ये लोग भक्ति के तौर पे इस चीज़ों को कर रहे हैं या सिर्फ ट्रेंड है,
हम्म। भाई देखो, कई ट्रेंड,
या ये व्यूज़ खाने का तरीका है?
कई ये भी है कि ट्रेंड को फॉलो कर रहे हैं कि इस बहाने हमारा चल जाए, पर आप चार पाँच साल से छः साल से हम एक दूसरे को जानते हैं और आपको पता है मैं अपनी वीडियोस में स्टार्टिंग से ऐसी चीज़ें डालता हुआ आया हूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उस टाइम तो ऐसा कोई मुद्दा भी नहीं था कि मैं व्यूज़ के लिए कर रहा हूँ, वो मेरी आस्था है, मेरी भावना है।
हम्म। हम्म।
तो वो तो पर्सन टू पर्सन वेरी करता है कि आप 22 तारीख को लेके ही पर्टिकुलरली अभी गाने डाल दो, वीडियो डाल दो, सिर्फ उस
बाईस तारीख के बाद ये जब ये ट्रेंड ख़त्म हो जाएगा तब कहाँ जाएंगे ये सब गाने?
22 तारीख के बाद वो लोग टिकेंगे जिनको एक्चुअली आस्था है।
अच्छा।
हाँ जी।
ठीक है। तो अगर हम गानों की बात करें, आपने देखा होगा कि ट्रेंड को फॉलो करते करते भी, जैसे हम गानों की बात कर रहे थे, गाड़ियों पे राम राम की बात करें, अभी कुछ नए सनातनी कंटेंट क्रिएटर भी आ गए।
हम्म।
पहले तो हमने चार साल तीन साल पहले तक कभी नहीं देखा था हर कंटेंट में राम राम, जय श्री राम या हर हर महादेव, ये कौन कौन बोलता था यार तीन चार साल पहले तक तो मैंने कभी किसी कंटेंट क्रिएटर के मुंह से कभी नहीं सुना।
देखो, दो राम राम तो हम बचपन से ही बोलते हैं।
बोलते हैं, लेकिन कंटेंट में मैंने आज तक कभी किसी को सुना ही नहीं था। चार साल पहले से, आठ साल हो गए यार, नौ साल हो गए मुझे इस इंडस्ट्री में।
हम कंटेंट जो बनाते हैं उसमें हम राम राम ही बोलते आए हैं स्टार्टिंग से। हम हरियाणवी वीडियोस बनाते थे स्टार्टिंग में, तो भी हम कभी भी किसी को संबोधित करना होता था जी दादी राम राम, काकी राम राम, ऐसे ही बोलते थे।
हाँ। हम्म। वो अलग चीज़ है, लेकिन व्लॉग्स में मैंने व्लॉग्स की बात कर रहा हूँ कि एक कोई बंदा रील भी बना रहा है उसमें भी जय श्री राम पहले बोल रहा है, कोई बंदा क्या कहते हैं व्लॉग स्टार्ट कर रहा है तो उसमें भी राम राम बोल रहा है, जय माता दी बोल रहा है।
हम्म। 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 हम्म।
ये ये ट्रेंड पहले क्यों नहीं था? ये चार साल पहले भी व्लॉग बन रहे थे तब लोग क्यों नहीं बोलते थे? वही कंटेंट क्रिएटर जो चार साल पहले नहीं बोल रहे थे वो आज क्यों बोल रहे हैं?
तो
उसमें तुम भी थोड़ा बहुत इंक्लूड हो
तो हो सकता है ना सोए हुए लोग जाग गए हों।
या ये कंटेंट है?
नहीं, कंटेंट तो और भी बहुत कुछ है, लोग गंदी चीज़ें देखना भी पसंद करते हैं।
हम सिर्फ क्या कहते हैं अपने कंटेंट के लिए अपने भगवानों को इस्तेमाल करने की कोशिश कर रहे हैं।
भगवान को कौन इस्तेमाल कर सकता है?
नहीं मतलब एक नाम को उनकी हम भाई हम भी जय श्री राम बोलेंगे तो हमारे चार भक्त और आएंगे।
ऐसा नहीं है। देखो फेक फेक का पता लग जाता है और हाँ तो पता लग जाता है, गालियाँ भी खाते हैं ना फिर वो वो गालियाँ भी खाते हैं कि तुम भगवान का ना,
बहुत है फेक, मैं देखता हूँ इंस्टाग्राम पे जो। अच्छा, लेकिन उनके भक्त भी तो बनते हैं, उनके फॉलोअर्स भी बढ़ते हैं।
क्या फ़ायदा ऐसे फॉलोअर्स का, दो दिन के फॉलोअर्स जो रहे, लेकिन फ़ायदा नहीं ना।
लेकिन बनते तो है ना उनके लोग फॉलोअर्स।
मतलब क्विक ग्रोथ अगर चाहिए तो लोग दिमाग लड़ा के ये तिगड़म बिठा के कुछ करते हैं, पर जो एक रियल स्ट्रगल होता है, आप उस उसमें भगवान से कितनी सपोर्ट मांगते हो, कितनी उनकी हेल्प लेते हो मेंटली या पूजा पाठ वगैरह करके, तो उन चीज़ों से फ़र्क पड़ता है ना।
हम्म। हम्म।